इस याचिका के आधार पर अगर कोई निर्नाय आता है हाई कोर्द वारा तो यह कई अभ्यरतियों को काफी अधिक फायदा दे सकता है क्योंकि इसमें कही लोगों का जो जात्वमार पत्र को लेकर विवाद हैं तो इसके चलते कई अभ्यरतियों को फायदा मिल सकता है 2015 पूलिस भरती परिच्छा में उसमें एक और याचिका हाई कोट में दार की गई है याचिका क्या है इसके बारे हम लोग आपको बताने जा रहा है इसमें बोला गया है जो जो बाते सब आपको हम बताएंगे अगर आप हमारे चनल पर नए है तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करे जाज जाज शेयर करें तो आए हम लोग वीडियो सुरू करते हैं लाल बटन को दबाएं और सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चानल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चानल से आप जुड़े रहिए और एक बार फिर से उत्तरपरदेश पुलिस भरती 2015 मेरिट का अधार पर जो हो रही है उसके लिए फिर से पेश रुकने वाला है क्योंकि एक अभैर्थी ने याज का दार की है कि उसमें उनका जो नंबर है वो कटाफ से जादा है लेकिन जो कटाफ से कम नंबर वाले का है उनका चैन किया गया है इनका चैन नहीं किया गया है तो इसमें क्या था तो विवात कार्ण इसमें यह है कि जो उन्हों ने विग्यापन दिया था यूत्तरपरदेश पुलिस भरती बोर्ड ने उसमें जो याचिका करते हैं उन्हों ने बोला कि जो विग्यापन दिया गया था कि विज्ञापन के अनुसार ये प्रमापत्र नहीं दे पा CBD कि जात्रमार था वह पहले का पुराना रभी जत्मार त坐 कि वह वह मैन वेक्ट बनाय गया था लेकिन यह यह नया प्रमापत्र आता है अब अलय ना अयता है तो इन्हों ने वह छुटेर याचिक DRG आ का दायर की है हाई कोट में इन में यह बोल रही है कि जो मेरिट गई है यूप पुलिस की वह गई है महिलाओं की 410.66 लेकिन इनका जो अंक है वह है 412.9 कताब से यानि की यह दो नंबर अधिक है फिर भी इनका सेलेक्शन नहीं किया गया है तो अब इसकी जो सुनवाई है अभी पहली सुनवाई जो होनी वाली है यह 10 जुलाई को इस मामले में सरकार से उनका पच्छ मांग गया है तो अब अगली सुनवाई 10 तारिक होगी तो जैसा न्यूज आता है अगर कोई फेर बदल होता है इसमें तो मैं जरूर आपको बताऊंगा ठीक है तो बहुत बहुत धन्माद दोस्तों अगर न्यूज आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चंग सब्सक्राइब करें वीडि दे हैं प्ले अगली वीडियो में